इस dimension चेंज करने के लिए हमने क्या करना है? dim, edit, dimension edit, r for rotate, अब किसको rotate करना है? इस text को, second point, dim, edit, इस text को first of all select करते हैं, dim, edit, इसके बाद इसको, इसके text को rotate करेंगे, specify angle, 45, dimension के अंदर जो text है, उसके अंदर editing गो रही है, dim, first of all हम इस dimension को select करेंगे, उसके बाद type करेंगे, dim, edit, dimension edit, इसके बाद हमने, अगर rotate करना है, तो r type करेंगे, हमने इसको rotate करना है, 180 degree में, तो text rotate हो गया है, dimension की जो value है, वो rotate हो गया है, तो यह आपकी, dim, edit, command है, यह आपके, जो side पे जो handle हैं, इसको आप angle देना चाहते हैं, या, text को rotate करना चाहते हैं, या कोई new, format देना चाहते हैं, and for new, यहां पे change कर सकते हैं, dli, बाकी dimension सारी same रहींगे, लेकिन इस में जो हमने editing की, dim, edit command के अलब से, वो वो यह है, दो बार रोटेट करते हैं, dim, e, d, i, t, अच्छा, वो आपने यहां पे set करना है, अगर आपने यहां पे dimension change कर दी, तो सारी dimension change हो जाएगी, ले रहे हैं, तो यहां आपकी dim, edit command है,